नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि nexpro fast 40 tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, nexpro fast tablet को कैसे लेना चाहिए और nexpro fast tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। nexpro fast 40 एक ब्रांड नेम है। nexpro fast tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन इसोमेप्राजोल 40 mg होता है। nexpro fast tablet पेट में उत्पन्न होने वाले एसिड की मात्रा को कम करती है। nexpro fast tablet का उपयोग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बदहजमी होने पर, खट्टी डकारें आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अल्सर होने पर nexpro fast tablet का उपयोग किया जाता है। nexpro fast tablet को डॉक्टर एंटीबायोटिक दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वजह से होने वाले साइड इफ़ेक्ट्स को कम करने के लिए भी लेने की सलाह दे सकता है, जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वजह से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अल्सर हो सकती है। इसलिए इन साइड इफ़ेक्ट्स को रोकने के लिए भी डॉक्टर nexpro fast tablet को दर्द की दवाओं के साथ लेने की सलाह दे सकता है। ज़्यादातर एंटीबायोटिक दवाओं के सामान्य साइड इफ़ेक्ट्स में उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है। इसलिए एंटीबायोटिक दवाओं की वजह से ये साइड इफ़ेक्ट्स ना हो, इसलिए आपका डॉक्टर nexpro fast tablet को एंटीबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा nexpro fast tablet का उपयोग कुछ मेडिकल कंडीशंस जैसे गैस्ट्रिक अल्सर, एसिड रिफ्लक्स और जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम को ट्रीट करने के लिए भी nexpro fast tablet का उपयोग किया जाता है। जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम एक ऐसी स्थिति है जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में nexpro fast tablet की वजह से कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में nexpro fast tablet की वजह से कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे पेट में दर्द होना, पेट से गैस निकलना, मुंह में सूखापन होना, सिरदर्द होना, शरीर की मांसपेशियों या जोड़ों में दर्द होना, चक्कर आना व दस्त होने की समस्या हो सकती है। इसके अलावा nexpro fast tablet की वजह से कुछ व्यक्तियों में कब्ज की समस्या भी हो सकती है। लंबे समय तक nexpro fast tablet का सेवन करने से यानी कई महीनों या कई सालों तक nexpro fast tablet को लेने से शरीर में विटामिन सी, vitamin B twelve, calcium, iron और मैग्नीशियम की कमी हो सकती है। इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना nexpro fast tablet को दो सप्ताह से अधिक नहीं लेना चाहिए। लंबे समय तक या दिन में कई बार nexpro fast tablet को लेने से ऑस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है। ऑस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्डियां बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है। nexpro fast tablet की वजह से ऑस्टियोपोरोसिस तभी होता है जब nexpro fast tablet का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए। अब हम डिस्कस करेंगे कि nexpro fast tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर nexpro fast tablet को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं। nexpro fast tablet को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए। nexpro fast tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। वैसे प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए nexpro fast tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, लेकिन ज्यादा जरूरत पड़ने पर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को nexpro fast tablet को लेने की सलाह दे सकता है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका nexpro fast tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।